So hey guys welcome back to new video so basically आप जो यहाँ पे सेटअप देख रहे हो, ये मेरा गेमिंग एंड स्ट्रीमिंग सेटअप है जो मैंने थर्ड ऑफ़ सितंबर तक पूरा कंप्लीट कर दिया था बिल्ड करके। Of course it is a very well executed setup काफ़ी टाइम लगाकर ये सेटअप को मैंने बिल्ड किया है। आई I mean mean, एक एक कंपोनेंट इसके एकदम वेल थॉट एंड प्लान कर कर मैंने बिल्ड की है। बिफोर दैट लैब मुझे तो कुछ नॉलेज नहीं था पीसी के बारे में, पूरा मैंने नॉलेज कलेक्ट कर कर ये पीसी को बिल्ड किया। बट स्टिल यहाँ पर ऐसे ही थोड़ी बहुत गलती हो गई है जो नहीं होनी चाहिए थी। एंड अगर आप पीसी अपना बिल्ड करो तो आपसे भी ऐसी गलती हो सकती है। ऑफकोर्स ये नेग्लिजिबल है बट स्टिल इंपॉर्टेंट गलती है जो नहीं होनी चाहिए थी। तो गाइज़ मैं आज के वीडियो में वही गलतियों के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ ताकि आप लोग फ्यूचर में ऐसी गलती ना करो अगर आप अपना पीसी बिल्ड करने वाले हो। एंड uh, ये पीसी के बारे में अगर आपको और भी कुछ जानना है तो मैंने पूरी सीरीज़ बना कर रखी है माई Gaming PC Series जिसका आपको अभी प्लेलिस्ट मिल जाएगा ऊपर। एंड आप जाकर चेक कर सकते हो वीडियो के बाद में। And without further to do यार ये वीडियो को चालू करते हैं। Okay now let's start with the very first mistake पहली मिस्टेक की बात करें तो ये तो पीसी के अंदर की मिस्टेक है। एंड uh, पूरी सेटअप के बारे में बात नहीं कर रहा सिर्फ़ पीसी के बारे में बात करो तो ये पीसी में मेरे से एक गलती हो गई थी। जब मैं मदरबोर्ड बाय कर रहा था तो मैंने एक्चुअल में चेक नहीं किया कि मदरबोर्ड में कितने फ़ैन हेडर्स है। एंड मेरे मदरबोर्ड में सिर्फ़ दो ही फ़ैन हेडर है। एक में मेरा स्टॉक कूलर लगा है बेसिकली सीपीयू के फ़ैन को जो आप यहाँ पे देख रहे हो बीचों बीच रैम के बाजू में, उसको स्टॉक कूलर बोलते हैं। एंड वो फ़ैन के लिए एक वहाँ पे हेडर दिया तो मैंने एक फ़ैन मदरबोर्ड में लगा दिया स्टॉक कूलर का। एंड जो दूसरा फ़ैन था वो मैंने फ़िलहाल तो एग्जॉस्ट का लगाया। एंड मेरे जो केस में एक्चुअल में तीन फ़ैन है एंड एक ही फ़ैन हेडर है। तो बेसिकली मुझे अभी स्प्लिटर बाय करना पड़ेगा पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा स्पेंड करके। बट अगर यही मैंने पहले देख लिया होता तो शायद से मेरा पाँच सौ रुपये बच जाता। तो ये मिस्टेक बहुत लोग कर लेते हैं एंड ज़रूरी नहीं है कि बाकी मदरबोर्ड में भी तीन से ज़्यादा फ़ैन हेडर होंगे। हाई एंड मदरबोर्ड में बेसिकली ज़्यादा फ़ैन हेडर्स होते। बट ये वैसे भी इट्स लाइक सात हज़ार का कुछ मदरबोर्ड है, सात हज़ार, आठ हज़ार का सेवन थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड का समथिंग मदरबोर्ड है ये M S I B four fifty pro M two max and यहाँ पे मैंने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी फ़ैन के हेडर कम है। एंड आप देख सकते हो मेरे स्टार्टिंग के जो फ़ैन है, आगे के M S I Mag four hundred M case के, जो वर्क नहीं कर रहे फ़िलहाल तो मैंने स्प्लिटर मंगाया अभी। अभी देखते कभी आएगा एंड उसके बाद में मैं अपने फ़ैन को जो चला सकता हूँ। बट डेफिनेटली ये पॉइंट नोट करके रखना चाहिए, क्योंकि जब भी आप बाय करोगे तो देखो कि आपके केस में कितने फ़ैन हैं और आपके मदरबोर्ड में कितने फ़ैन है। बेसिकली ज़्यादातर बजट केस में दो तीन फ़ैन तो होते ही नहीं है। मैंने तो actually out of the box जाकर एक अच्छा कैबिनेट बाय किया। चलो ठीक है, जो भी है but yes this can be avoided again it's not a very big deal but definitely अगर आप स्टार्टिंग में ही इसके बारे में ख्याल रखते तो शायद से आपके जो पाँच सौ रुपया बच जाता। अगेन जो मैं नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ it's not a very big deal but definitely it's something that हमें नोट करके रखना चाहिए। सो बेसिकली आप ये जो टेबल देख रहे हो, पूरा भरा हुआ है। It's perfect size 120 twenty by sixty centimetre का ये टेबल है। बट यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि छोटा है काफ़ी।
ऑफ कोर्स आपके जो भी कंपोनेंट है माइक हो गया, इतना भी ऐसा स्पेस घेर घेरता नहीं है। मैंने यहाँ पे दो स्पीकर रखे हुए हैं। मेरा 24 इंच का मॉनिटर भी परफेक्टली सेट होता है ये साइज़ में। एंड ऑफ कोर्स इस वाले में मैं ये जो मैं कीबोर्ड यूज़ कर रहा हूँ इसमें नम पैड भी है। तो इतना सब होने के बावजूद भी तो कंपोनेंट जो है फिट हो जाता है ये टेबल में, बट आपको एक्स्ट्रा स्पेस नहीं मिलेगा अगर आपको कुछ कस्टमाइजेशन करना है, आपको अपने डेस्क में कुछ और चीज़ें रखने, जैसे कि आजकल टॉयज़ आते हैं, लोग टॉयज़ रखते हैं कस्टमाइज़ करने के लिए, तो वो सब नहीं हो सकता ये टेबल में, काफ़ी छोटा साइज़ है। एनीवेज मैंने आइकिया से ये टेबल लिया, तीन हज़ार का कुछ टेबल है, तीन चार साल भी चल गया ना तो बहुत है, उसके बाद में मैं बड़ा साइज़ ले लूँगा। According to me one fifty by seventy five centimetre must है अगर आपके घर में जगह है तो one fifty by seventy five centimetre low, otherwise जगह बिल्कुल भी नहीं, जैसे मेरे में सीन था, जगह एक्चुअल में कर सकते हैं बट वो अवेलेबल नहीं था साइज़, तो मैंने ये ले लिया। बट आपके घर में जगह है तो आप one fifty by seventy five centimetre ले, ज़रूरत पड़ेगी उसकी, ज़रूरत पड़ेगी। अभी I can't do more customization, और कुछ इसमें कंपोनेंट आ नहीं सकता मुझे लगता है, अगर बड़ा स्पीकर होते मेरे, I don't think it could fit in this desk size. It's little bit not that मतलब कंफर्टेबल है हाथों के लिए, हाथों के लिए जगह नहीं है, तो मैंने काफ़ी ज़्यादा कीबोर्ड को आगे रखा है, बट डेफिनेटली डेस्क बड़ा था तो मज़ा आ जाता। वैसे तो मेरे सारे मिस्टेक कंप्लीट हो गए, इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कुछ मेरे पीसी में कमी है, बिकॉज मैंने जितना प्लान किया था सब कुछ वैसे ही गया। बट डेफिनेटली अगर ये दो चीज़ होते तो थोड़ा बहुत आसानी हो जाती, but still it's not something, ऐसा डिसीजन नहीं है कि जो मैं रिग्रेट कर रहा हूँ यार ऐसा क्यों हो गया यार, लुट गए हम, ऐसा तो कुछ हो नहीं रहा। तो ये सब थोड़ी बहुत जो है प्रिकॉशन ले सकते थे। बट यहाँ पे एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा जो वर्थ है मेंशनिंग करने का, कि जब भी आप अपना पीसी बिल्ड करोगे तो सबसे पहले तो आप अपना पैसा लगाओगे डेफिनेटली पीसी कंपोनेंट में, बट यार पूरा खर्चा मत कर दो, अपने पास दो तीन हज़ार संभाल कर स्पेयर कर दो, उसमें से ही भले ही आप गंदा कैबिनेट ले लो, बुरा कैबिनेट ले लो, मैकेनिकल कीबोर्ड मत लो, नॉर्मल मेम्ब्रेन कीबोर्ड के साथ जाओ, बट तीन हज़ार सेव करके रखो अपने पॉकेट में। बिकॉज जैसे अगर हम बात कर ले फ़ैन में मुझे एक्स्ट्रा फाइव हंड्रेड रुपीज़ लग गया बिकॉज क्योंकि मदरबोर्ड सपोर्ट नहीं करता, तो ये फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड लगते हैं। एंड ऐसे बात करें तो छोटे छोटे बहुत कुछ लगते हैं। मैंने माउस पैड को गिना नहीं था, बाद में भाई मुझे याद आया कि यार माउस पैड भी लेना है, तो माउस पैड में पैसा खर्चा हो गया मेरा। तो पेन ड्राइव भी लगता है अगर आप खुद से पीसी बिल्ड कर रहे हो तो, तो पेन ड्राइव की ज़रूरत लगेगी विंडोज़ डालने के लिए। आप अपने फ्रेंड से भी बोरो कर सकते हो, बट कोई ऐसा फ्रेंड देता ही नहीं है, क्योंकि मुझे भी खुद को तकलीफ आई, या तो फ्रेंड के पास था नहीं, या तो जिसके पास था वो बंदा दे नहीं रहा था, तो ऐसे होती है प्रॉब्लम। तो अपने पास एक स्पेयर पैसा रख के रखो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ स्पेयर पैसा रखो, सब चीज़ में लगता है, छोटे छोटे बहुत चीज़ें आती है। मैं बात करूँ तो मैंने केबल मैनेजमेंट में एक हज़ार रुपया खर्चा किया केबल को छुपाने के लिए, क्योंकि आपने मेरे ये वीडियो में देखा होगा कि मेरा केबल मैनेजमेंट कैसा है। तो केबल मैनेजमेंट में मैंने ध्यान दिया, हर एक एस्पेक्ट को ध्यान दिया। एंड अगर लास्ट टिप की बात करूँ तो प्लीज़ जस्ट प्लीज़ अगर आपके पास पैसे नहीं है तो भी 24 इंच के साथ जाओ। 24 इंच इज़ मस्ट. मैंने 24 इंच लिया खुद को एंड मैं बोल नहीं सकता, मुझे ये भी छोटा पड़ता है। तो 24 इंच भी अगर आप नहीं लोगे तो मतलब आपका जो व्यू है वो पूरा कवर ही नहीं होगा, तो आप उसमें रहोगे नहीं।
Just go with twenty four inch या ट्वेंटी टू इंच की सोचो भी मत। अभी मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है ट्वेंटी फोर इंच कितना छोटा लगता है। एंड अगर आप ट्वेंटी टू इंच के साथ जाओगे, लोग बोलेंगे it's not a big deal तीन हज़ार बच रहा है तो क्या हो गया? भाई मत करो, एक ही बार पीसी बिल्ड कर रही हो तो अच्छे से बिल्ड करो। Go with twenty four inch भले वी ए पैनल ना पड़े, मेरे पास तो I P S panel है बट अगर आपको वी ए पैनल ना पड़े तो भी चलेगा बट यार ट्वेंटी फोर इंच के साथ जाओ ट्वेंटी फोर इंच लगता है मस्ट है, ज़रूरी है। एंड कैबिनेट की बात करें तो अगर आपके पास पैसे नहीं है ट्वेंटी फोर इंच लेने के तो कैबिनेट में से कॉम्प्रोमाइज़ करो। मैंने तो कैबिनेट में भी नहीं किया, मैंने सब जगह पे कॉम्प्रोमाइज़ ही नहीं किया है। बट जहाँ पे भी कॉम्प्रोमाइज़ करो, चलेगा। आप अपने स्पेक्स में कॉम्प्रोमाइज़ कर दो बट ट्वेंटी फोर इंच के साथ जाओ। अभी ये मेरे पर्सनल थॉट है, अगर आपको लगता है आप twenty four twenty two inch के साथ जा सकते हो तो जाओ बट मैं जितना अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ ट्वेंटी फोर इंच लगता है। Twenty four inch is like must तो I think guys is going to be it for this video recently Hindi channel बनाया तो थोड़ी सी हिंदी में गलती दिख गई तो माफ़ कर देना। <laughs> वैसे तो गलती दिखेगी नहीं, हम हिंदी बोलने वाले बंदे। बट जो भी है thank you guys so much watching and ये सीरीज़ को ज़रूर चेक करना, जो आपको आई में दिख जाएगी। एंड बहुत सारे वीडियोस है ये सीरीज़ में पीसी के बारे में आपको अगर बिल्ड करनी है या फिर नहीं भी बिल्ड करना है तो यार इंटरेस्टिंग सीरीज़ है। अगर आप नहीं भी बिल्ड कर सकते हो, आपको खुशी होगी देख के भाई पीसी बिल्ड हो रहा है किसी का तो क्योंकि मुझे होती थी जब मेरे पास नहीं था। तो देखो ज़रूर यार। Thank you guys so much watching I will meet you in the next one भाई टाइम पूरा हो गया। <laughs> तो I will meet you in the next one तब तक के लिए टाटा बाय बाय अरे वीर जी डोर बंद करना। फिट हो जाते ये टेबल में, ये साइज़ के। अरे भाई यार बाइक वाला। ओके, तो जो नेक्स्ट मिस्टेक मैंने किया है, भाई क्या मिस्टेक किया मैंने? वीर जी डोर बंद करना। एंड मुझे तो मैं बात करूँ तो मैंने केबल मैनेजमेंट में वन हज़ार एक हज़ार रुपया खर्चा किया। एंड या लास्ट टिप में क्या कहना एंड लास्ट टिप में कहूँगा कि।